असलाम अलेकुम, नमस्कार, सस्रियकाल and बूद इवनिंग, मैं हूँ अर्जु कास्मी और आप देख रहे हैं Point of View, आज जी हम बात करेंगे जरा इंडिया की और पाकिस्तान की लेकिन जैसे कि आप लोग जानते हैं कि अभी कुछ दिन पहले ही जो है वो मोईड यूसुफ सा कि किस तरह से भारत जो है वो इंवॉल्ड है जो जिस तरह से पाकिस्तान पर इंजाम लगता रहता है कि हर्वक टर्रियरिजम को सपोर्ट करने का पंटिंग करने का तो वही चीज़ उन्होंने भारत के बारे में बताई है और यह भी कहा है कि APS जो स्कूल बच्चों का जो जोईन किया है वेभप सिंग जी ने जो के आप जानते हैं कि GeopoliticalAutτι plannedisट है और हमें जबया से जोईन कर तूः हैं और बहुत जबरदस बोलते हैं और बहुत बढ़ के बोलते हैं कुछ ढकी शुपी बात नहीं करते हैं तो हम अमीद करते हैं कि आज भी उसी जलाब सेования 7 पह अब्सक्राइब करें नहीं है तो करी है और मोहिद यूसफ के बारे में मैं क्या बोलू है अमरीकी शहरी भी है पाकिस्तानी शहरी भी है मुझे नहीं पता कि आप लोग अपने स्ट्राडिजिक जो डिविजिन है आपकी मुल्क वो आपने अम्रीकी के हाथ में दे रखा है विकाज ही इस मेंबर ऑफ दा कमिटी विश टेक्स डिसिजिजिन्स ओन नुकलियर पॉलिसी तो यह आपकी और आपकी आवाम के हाथ में है कि कि आप एक ऐसे बंदे पर ट्रस्ट कर सकते हैं जो की दोहरी शहरियत रखता हो और आपके मुल्क का NSA यानि National Security Advisor बनने से पहले वो US Institute of Peace US IP वो उसका Vice President था वो एक हुकूमती दारा है वो Government of United States का दारा है वो ऐसा कोई थिंग टैंक नहीं है जैसे कि कोई प्राइवेट हो कानेगे इंडामिन ब्रुविंग स्टूड़ी किसी पर्टिकुलर ऑगनाइजेशन का या उससे जुड़ा हुआ है थिंग नहीं है वो वहां कि हुकूमत का थिंग टैंक है उसका वाइस प्रेसिडेंट था यानि कि वो एक मुलाजम था हलाकि पाकिस्तान में तो यह बड़ा फेमस आपका राहिल शरीफ जो आपके आर्मी चीख थे वहाज साओधी अरभिया की जो हुकूमत है उसके मुलाजम है तो यह मुलाजमत करने का कल्चर है जो नौकरी करने का कल्चर है तो के तावे रह करके और फिर उसके बाद वह बहुत हो जाते हैं पाकिस्तान अगर आर्मी ने सर्टिफिकेट दे दिया हो तो तो आज वो हुबलवतन भी है, वो आपके नुक्लियर पॉलिसी भी वो डिफाइन करते हैं, उसके उपर मीटिंग से बैटे हैं, लेशनल सेक्यूरिटी पर बाते हैं, आपने कहा कि उन्होंने इंडियन मीडिया पर बात की, अब मैं एक चैनल चलाता हूँ, डिफेंसे उफेंस चले या यूट्यूब के थूचले, लेकिन दवायर की विवर्शिप मेरे चैनल, डिफेंसे उफेंस के चैनल के छोड़ दीज़ें, किसी भी जो नॉर्मल स्ट्राइजिक अफेंस का जो चैनल होते हैं, उनसे भी कम है, और वो उस चीज़ को मुझे नहीं समझ में आरा, व लोग सेलिब्रेट कर रहे हैं, कि बड़ा अच्छा बूला और यह वो, आपको एक नॉन पंजाबी एकसेंट में इसे मिल गया है, और आप लोग उसी से नहीं फुले समा रहे हैं, कि यार इंग्लिश में बात करें, उसने जो है, कि एक ऑनलाइन प्लाटफॉर्म पे इंड लोग सेलिखेंगे यह वीडियो शायद फिर वो इस चीज़ पर डिसिजिजन ले, कि वो क्या थी, अब उस जैसे उन्होंने एक इल्जाम लगाया, कि 2014 जो APS, आर्मी पॉप्लिक स्कूल पे जो हमला हुआ था, वो रहा ने कराया था, हमारे पास पुरूफ है, तो भई, छ सबूत मीलें, तो आप सबूत को क्या कर रहे ह। उस सबूत को आप सो पार्ब्स सेटलाइट पे डाले गई, आप मार्स पे देज रहे हैं? भई, वो जो सबूत आपको मिले है, वो सबूत अप ले, आप अपनी मीडिया पे पुप्लिक कर दे, आजू कास्मी को देदे, हमि आपनी जाता है लेकिन उन्हीं पब्लिक जरूर करना चाहिए और और भर उनाइटेटीट नेशन लेके जाएं वह और से बड़ा इदारा हो उसके पास लेके चले जायें अब से पहले अपनी आवाम को तो दे अपनी आवाम को दिखाए कि भाई डेखे यह सबूत है हमारे बच्छों को जो मारा था वह रहा है दे सबूत है आप अपनी कौँ अपर आयद्माद नहीं है आपका आप जाते हैं दुनिया आप पे इतमाद करें, आपके इन एलिगेशन पे इतमाद करें, क्यों करेगी भई? ठीक है? पहली चीज. दूसरी चीज ये कि उन्होंने कहा कि अफगानिस्तान में फिंग टाइंक्स बने हैं, वो फिंग टाइंक्स अज़ फ्रंट यूज होते हैं, बलो पिशावर में, इसलावबाद में, आपके बैक्यार्ड से रॉप पैसा, इंडिया से पैसा लेकर अफगानिस्तान जाती है, रॉप आपके बैक्यार्ड से अफगानिस्तान से पैसा उठा करके बलोचिस्तान लेकर अपी जो आपे घर में है, तो यहां किसा रिपोर्ट कार ले रहे हैं माले तरों यह बात सचे कि रिपोर्ट कार्ड किसका है कि किसका फेलियर रहे हैं यह आपकी देंस का फेलियर ना यापता लो तरह कि लुकांव गया हैं वो सच सच हो अगर वो सच भी है तो भी वो फेलियर तो आपका है ना किसका फेलियर है कि आपके बैक यार्ट से पैसे जो है बिलियंस ऑफ डॉलर्स अफगानिस्तान से मलोचिस्तान चले जा रहे हैं यू यू अब तो दूसरी चीज अब देखे तीसरी बात अब उन्हो कि असला मचू जो की बियले का कमंडर है हमारे पास शवाहिद है कि उसका इलाज दिल्ली के एक अस्पताल में हुआ था हमारे पास रसीदे है जी ठीक है पूरी आवाम चलाते चलाते ठग गई पूरी अपोजिशन चलाते चलाते ठग गई कि जनरल साहब रसीदा कड़ो ज कि इसका असला मचू का जो इलाज है वो दिल्ली के एक अस्पताल में हुआ था तो मैं यही चीज़े आपके आवाम से मैं आपको यही कह रहा हूँ कि यह बाते इतनी खोखली है यह बिकॉर आप एलिगेशन लगा रहे हैं आपको आपको प्रूफ के साथ बात करनी आप कहते हैं जी हम डोजियर देंगे आपने पिछली आपने एक बार और दोजियर दिया था यूवन में वह इंडिया के गेंस की एंडिया टर्रिश्म कर रहा है उडिया इस अधिशन और कोई रिफरेंस नहीं है कोई शवाहिद नहीं है कोई प्रॉपर पेपर वर्क नही है तो आप फिर एक डोजियर बनाएं वो डोजियर आप लेके चले जाएं बेसिकली बात यह है कि FATF ने आपको जो 42 अब्लिगेशन दिये थे पूरे करने के लिए ग्रेंस से निकलने के लिए उस मैसे 40 पे आप खरे नहीं उतने हैं 40 पे तो अब आपको अटेंशन आपकी मर्जी है आप करें आपकी आवाम है आपको आपनी आवाम को बेवकूफ बनाना भी मैद नहीं कर सकता आप नहीं मगर वैबो जी इस तरह से अटेंशन डाइवर्ट तो नहीं हो सकती अगर अगर पाकिस्तान इनकेस जैसे के हैं ग्रेलिस्ट में है और वो बहरत के लिए भी यही बात करता है और भारत भी अगर इंक्रेस आ जाता है ग्रेलिस्ट में या किसी में भी तो उसमें से पाकिस्तान निकल जाएगा ना पाकिस्तान तुपकी पोजिशन तुवह ही रहेगी जब तक वो खुट को क्लियर ना करा दें तो यह कहना कि वो अपने अप जो कि उनाइटे नेशंस में बैं करीं है उनको प्रोस्क्राइब किया है अग्लोबल टर्रिस् आज़िशन थीक है इनमे… इनमें अग्जिधिती का रहेगा प्लीज एटियों पलीज रगया तो यह लिए बढ़ेगा जो अग्यदी का लिए बादी आप अप शोरोच में प आगवी, सपाय मुहमद पकिस्ताइच, निफाद फिकर जफरिया , इसलामिक स्टेट. भलकौाइड़ा आप प्डदे जाएए, नाम यह 50 यहाद्वें धुर्जियों, यह मुल्क में उग्जेस्ट करती है हैं और यहहीं अजुराते हैं। क्योंकि जी हिंदुस्तान साजिस्ट करता है तो हिंदुस्तान ने हमको साजिस्ट करके FATF से ग्रेलिस पर डाल रगता है आपके मुल्क में यह डाया जाता है कि हिंदुस्तान करता है इसलिए हमको इस तरह से पताया जाता है अधर्वाइस यह हम तो बड़े साधिक और अमीन लोग हैं तो भाई यह जो बैन करी हुई है यह जो नाम मैं बता रहा हूँ यह आपके हां क्यों एग्जिस्ट करती हैं यह क्या बेशती है छोले बेशती हैं कुलफी बेशती हैं क्या करती हैं इस जुर्म में इनको अधर्शी ने कोई इंडिया सेशन लेटर लेखा वो लेटर्स की जवाब देती है अपने शो में तो यही बात हो रही कि अब हाफिस सहीद साभ को उन्होंने कहा कि हाफिस सहीद जो हैं उनके सर के ओपर अमेरिका ने सौ मिलियन डॉलर की रखम रखी है कि कोई साबित कर द किते हैं कि अगर ऐसा हुआ होता तो अभी तक कोई क्यों नहीं वह रखम हासिब कर सकता है कि अधिया हम्जाद शोरेट साभ में यह मनलब मैं कई पर कंफ्यूज हो जाता हूं कि मैं इन बातों का क्या चवाब सी अमरीका ने यह इनाम इसलिए रखा है कि जो साबित कर के लिए उनको भुमाने के लिए वह अलरेडी डे डेजिगनेटेड टेरिस्ट है हाफिस सईद इस डेजिए डेजिए टेरिस्ट भाई युडाइट नेशन सेक्यूरिटी काउंसल थी कैसे पहली चीज दूसरी चीज अमरीका ने उसके है इड्मनी रखी है उसकी है बनी आ आप इसलिए नहीं रखते कि उसावा बिन लादन के सप्टे जो हैड मनी रखी थी वो इसलिए रखी थी कोई साबित कर दे कि नाइन इलेवन का टैक करा था तो हम उसको दे देंगे क्या यह बात ही इसलिए हैड मनी रखी दी यह देखें इस तरह से कौम को कंफ्यूज किया जाता है यह यह तरीके हैं यह टेकनीक्स है और यह काम करती है मतलब मैं नहीं कहता भई वह आयेस प्यार को रिपोर्ट करते होंगे शायद वाईस प्याम ही है कि आपको नेरिटिव विल्डिंग करने है तो आप कैसे बनाएंगे आप जिस इस पर डिफेंड नहीं कर सकते उस पे आप आवां को कन्फ्यूस कर दें सबसे असल जे सबसे आसान तारीक यह हुआ रहा हम नहीं कर सकते हाफस साइड को तो हाफिश साइड को लेकि आप अवाम को छूब है जो को कंशूजन मे रहें उनको लगे या यह यह है यह लिगार्ट है क्योंकि उन्होंने वो डॉलर्स जी है वो इसलिए है कि यह साबिक कर दो कि कहीं जिनका लिंक है वो में टेक में एक उन्होंने यह बात की दूसरी बात उन्होंने यह की जो थोड़े पहले में देख रही थी कि जो हर वक्त आपके बहुत पहा जाता है कि जी अपके बात होती है तो उन्होंने कहा कि आपके जो स्वाक की आर्मी चीफ थे मानिक शाथ उनका इंटर्व्यू है फिरन थापर के साथ पाकिस्तान की और इंडिया की साड़े चार लाग पहुच्टी यानि एक हमारे फौजी के ओपर आपके पंदरा फौजी थे तो 93,000 कहां से आ गए और कैसे उन्होंने सुरेंटर कर दिया वह जाब पता नहीं क्या कुछ बहते रहता है गोजी करो है लेकिन यह कि पटी को बंगी अनोंत आरहा है डिखें वाले आप इपयोजी करना ज़ें प्रकश का टांटर भेवकुर पे निकाल लेन और देखके हमाने की तो भोछी से इसए meant हैं उन्होंने क्या नंबर स्पोर्ट किये थे सब्सक्राइब जूट बोल रहे हैं विकॉज यह बहुत साफ जूट है विकॉज उस समय की यह चीज़े ऑन रेकॉर्ड है ठीक है हमारे पास उसका भी हिसाब है और फोज में पाकिस्सान की वह बहुत बाएक त्था बांद की उम्ध्यक के उंदर सकते हैं को हर चीज़े record पर होती हैं तो उन 93,000 फोजी के records मौझ Allah Sud है उसे समय के global reports मौझा है वह आप उछ था लिए देख लें उससमे के वीडियो मैं डीपी सी की report है वाइस आप उस वह तो मैं उसमें के अपको हो तächst अब जब आप आवाम को आप अवाम को कंफ्यूस कर देते हैं जैसे कि अब एक एक जामपल था मैं देना नहीं चाहता हूं बट ये बहुत पुरारी टेक्नीक है ये आज की नहीं है ये जब पॉल जोसेफ गोबल्स जब प्रोपागेड़ना मिनिस्टर था नाजी जर्मनी का ये उस तरह की टेक्नीक है आज की नहीं है सरी लेकिन एक चीज़ और भी बहुत चली यहां पर कुछ रसे से बल्के अभी तक चल रही है कि जो आपका यूट्यूब चैनल है उस पे आप मेजर गारब जब बात करते हैं तो कहा गया कि जो के पाकिस्तानी मीडिया पर भी आ भी बहुत दाब तकर आप का चीज़ा आपकिसे हाथ लिगा हम है कि तो ल papi के समय को चैनल है कि युटिया सफाथ कर देशात में करों कभी मौल्यों को पैसे जिने का तो मैंने भी सुना ड़ा तो इस तरह की बाते करते हैं तो इस तार चाहिन को एने को जो प्रवार चाहिए तो क्यों एक तरह की टेररिजम है जो बैठके अपने शोगे पूरे में पहला रहे हैं तो क्यों आप लगा रहा है मैं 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 कह रहा हूं कि मेरा चैनल जो है वो स्ट्राइटिक अपर है यूप इसूज पर है मैES पूरे ऐड़ा वीडियो में बनाता मैं पोलिटक्स के ऊपर वीडियो नहीं बनाता मैं इनला की कह रहा हूं कि चले गौरावादय ने बात कही यह मेरा भी स्टैंड है ठीक है कि इंडिया को इंटर्फेर करना जाए पाकिस्तान अगर आप अगर आपके कश्मीर में अगर कोई कंट्री इंटर्फेर कर रही है आपके यहां पर जो सिए के प्रोटेस्ट चल रहे हैं उनमें इंटर्फेर कर रही है आपकी कंट्री खालिस्तान का जो पूरा इंडिया का जो पूरा मैसला लेट नाइंटीज में और फिर उसको दुवारा रिफेरेंडम 2020 और दुनिया वर की चीजे वह प्रॉप अप करने कोशिश कर रहे हैं तो अगर वह आपके हां पर इंटर्फेर करें तो इसमें क्या गलत बात कर दी पहली चीज़ दूसरी बात कि गौरबारिया के खिलाफ आपको जाना है युनाइटेड इशाल्स चले जाए हैं सबूत लेकर के बता दें कि भाई देखें ये वीडियो है ये शिया सुनी फसादाद की बात कर रहें कि जा सुनी फसाद मुखें मुझे कहा कि हम के साथ हमारी श्यों के साथ दोस्ति करा दे किसे और वहạoरी चाहती है और पर बाद में आपकी काम मकसब पूरा ही कर दे तो दो हम नहीं Debsel लड़ना तो हम! लोगे इसको रिटायर होए 20 साल हो गए इस एक प्राइवेट इनडिविज्वल जो कि एक प्राइवेट यूटूब चैनल पे जो कि किसी और वह बिलॉंग करता है उस पे आकरके कि भाई यह होना चाहिए है इंडिया को यह करना चाहिए इंडिया को करना चाहिए लेकिन आपका तो जो सिटिंग वजीर आजम है जो आज आपका प्राइम मिनिस्टर है वो और रिकॉर्ड न्यूस चैनल पे मेंस्ट्रीम टेल में बैठके यह कुबूल कर चुका है कि मेरे पास सिपाय सावा वाले आए और उन्होंने मुझे कहा कि इस्टैबलिश्मेंट जो है वो हमें यूज करती है शियों को मरवाने के लिए बाब मुझे बताएं कि जब यह जो भी सबूत है जब यह लेके जुनाइटिक निशन जाएंगे कि मिदर गौरवारिया ने डिफें यह सारी चीज़ें के बातें करनी हängt वहीं मैं कह रहा हूं कि आपकी आवां को विकर यहा के हां पर इस में इंफलेशन तया है आग्स्तान में रहती है आपको पता है आटाटा है 15tt रुपए की बोरी बिक रही है जो पाचास रुपय這邊 कि रुपए किलो चीनी थी आज एख स जिसके आते थे आज उसके बिजली की बिल पंदर पंदर हजार आ रहे हैं तो जब आवाम की यह हालत हो कि उसको यह इलेक्ट करना हो आज ही शाहिद खाका नभासी जो आपके प्राइब मिनिस्टर थे वो जियो नियूस में देते हैं आज ही बैटे में तभी एक घंटे पहल करते ही है रोटी नहीं खिला सकते और अगर रोटी खिलाएंगे तो बिजली जो है वो काटी जाएगी विल पे नहीं होगा तो उससे जो है समाज में बनानी है बेजदती है इनके पास इतने पैसे नहीं तो आप क्या गुज़रावाला में तो जो है कि रली कल है लेकिन अधिगन दिविगवेटे तो आपने पी इंदिविज़tte तो जो की कमीजे उतार करके जो सड़कों पर एठेएव incent can बात करने हैं आप आप अपनी यह बहुत ट्राइड को जो जो असली मसायल है आपको उन पर बात करनी साथ करने हैं तो आप अधिक हम हम मुबारक बात देते हैं मिल गए जाएं और बेरकाब करें मैं तो मेरी गुड विशेस दे रहा हूं बट उसी इंटर्वियू में उसी नेशनल सेक्यूर्टी एडवाइजर में जो उसको यूगर मुसल्मानों को मारा जा रहा है इस अनौन इशू उसको इशू ही नहीं है आपकी आवाम वह वीडियो मैं चाहता हूं कि यह जो तारीफे कर रहे हैं मुझे नहीं पता है कि इस तरीके से इन चीजों को वह टॉलेट कर रहे हैं जस्ट बिकॉस इस्टिंग इंग्लिश ठीक है होना कोई गलत बात तो नहीं हुए वह वेड़ेटी करें में कि हिनोस्तान में हो सकते हैं यह किसी और मुल्के शॉहरी हो सकते एंप दो मुल्क में हो सकते हैं तो एयंडियों मुझे समझ मैं आप आपने अपने लिट चुना है आपको मभारब को सबसे बड़ी चीज जी है कि भाई आप यह इमरान खान साथ कहते थे ला डूए नैशनल कैसे मुल्का वजीर हो सकता है डूएल नैशनल कैसे किसी भी गवर्मंट का मेंबर हो सकता है उसके स्टेक नहीं है यह मैं उसके स्टे उसने औसली होती है जो बद्रत्निया है वहां के जो इंटरेस्ट उनको प्रोटेक्ट करने की तो भई यह बाते मैं तो नहीं हो यह बाते तो इम्हान थास अब करते आए उनका तो फूरा का पूरा जू प्रोटेस्ट चला है नवाश हरी के हुकूमत ते खिला वो इसी बात कि दना कमरेखर्चैंस कंट सब्सक्राइब हुत जतकूंत ज्तेशन नहीं हो तो तो आप किराए के फोक स्प 소र्सन की यह मेरा भी नहीं है एफ शाय की। हर चीज है किराय की है किराय की है किराय की इनी तो तह घुन वायर कि वर और याará रहा रहा है कंटेफल बिजनसें जो नहीं कर रहे हैं ठीक है अब तो पीजा वाले भी आ गए है तो बीस बिलियन डॉलर का तो उनका अपना खुद का एक एक पैरल एकॉनमी है अगर उनकी एक खुद की एक पैरल एकॉनमी चेंगे है अगे जो हमारे बता हारिस नावाज मेरे क्याल है बरिकेडिय पर पर भी एक तुफान मचाता उस रिपोल का तो उसको लेकर भी यह कहा कि आप लोग निकार पाकिस्टा में बहुत से लोग मिल जाते हैं जो तोड़े से पैसे दे कर और आपको जहें डेस्टे सकते हैं यह अपको नहीं लगदे क्या में अपने चैनल के जरीये कोई अच कर सकते हैं इसके कि दोनों कंट्रीज में और ज्यादा नफ्रत के और ज्यादा स्ट्रेस और टेंशन बढ़े तो अच्छी बात नहीं हो सकती है कि हम आपके हाँ पर आपके मुल्क को जो लूटने वाले हैं हम आपको उनका नाम पता दिने ठीक है इस अची बात भई आपक आप जो करते हैं ठीक करते हैं आप ऐसे ही किया करें वह आपका वेलविशर है जो बंदा आया और आपको दो थपड़ लगाया और आपको उठाके लेकर जाओ बोले कि तुम रियाब जाओ तुमको रियाबिलिटेशन की जद़त है यह नश्रे की लट छोड़ो तीक है वह आपका वेलविशर है तो भई हम हम पहले वाले वेलविशर नहीं हैं हम दूसरे वाले हम आपको बता रहे हैं कि यह आपकी यह लोग है यह आपके फोज है यह अपके रिटायर्ड ऑसर्टे अब नए पाकिस्तान हाॉसिंग सुसाइटी जो है उसका चेर्मेन और उसका जो सेकेंड कमांड है जो इंचार्ज है वो कौन है एक मेर जनरल है सर्विंग और एक सर्विंग ब्रिगेडियर है अब आप मुझे बता है कि अगरा सर्विंग ऑफिसर्स को नया पाकिस्तान वह रियल स्टेट का वह उसमें पैसा है बहुत वह तो कोई फॉजी हैड करेगा ना उसको एक ब्यूरोक्राट कोई सीनियर आपका 22 ग्रेड का ब्यूरोक्राट तो नहीं कर सकता बाइस ग्रेड से उपर तो कोई ग्रेड नहीं होती पाकिस्तान में तो आप कोई बिरोक्राट उसका हैड बना देते लेकिन आप ने भी बना कि नहीं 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 इसमें तो और वो रुपए इन वाल्ड है यह तो फिर फूजी हैड गरेगा इसको तो भाई अब फॉज क् इसा तो नहीं है कि वो इमान खान की घर से आएंगे और उससे जो है कि वो बनेंगे वह पैसे से वह मकान बनने तो भाई इतना जब पैसा इन्वाड़ हो तो वह हर काम फूज आप खुद कर रही है तो यह हमको फॉज ही तो दे रही है ना हम फॉज यह सारे काम आपी हम बात करना पना चाहिए मैं आपनी दुकान मत दूब कर दूगा शिटर किरा दूगा पर चलोंगा तो नहीं भाई यह तो साजिक और अमीन लोग हो बहुद कर ले अब हम अब हम से आपके कर दो से ब्हारत में सब कुछ परफेक्ट चल रहा है तो अब वीडियो आपके औ हमलेसे नहीं है अमेरिका में कैसे लोग उनके पना अपना छत नहीं है सअब बहुत है हर मुल्ड के अपने मसाइल है इंडुस्तान में भी गरीवी है पुरूबट है इंडिया की चैलेंज़े बट इंडिया का जो सिस्टम है वो सिस्टम करता है ठीक है एक Constitution है everybody is accountable to that Constitution आप इंडिया में कोई चीज नहीं कर सकते जिसको की 370 जो अब्रोगेशन भी हुआ है वो पार्लियमेंट से हुआ है ठीक है वो ऐसा नहीं हुआ कि एक दिन नरेन मोदी सोके उठा उठा कि नहीं आसे खटम हो गया या इंडियान आर्मी चीफ खड़ा ह उसने गोला कि हटा हो दिन पर चत्त हो गया ऐसा नहीं है पार्लियमेंट में बिल इंट्रोडियूस हुआ उसके उपर बात हुई डिवेट हुई हो मिनसे बैटे उन्होंने उसके उपर बात करी ऑपोजिशन ने जो है उसको आपोस किया बहसे हुई और लेकिन वह पास पा हो सिस्टम डिमोक्राटिक होना चाहिए कॉंसिटूशनल होना चाहिए तो हम यह हमारा जो एक्तलाफ है आपके साथ हो इसी इसी मसले में है और जब फारुक अब्दूला साब ने कहा कि चाएना को मदद करनी चाहिए दुबारा वही पहले वाला स्टेटस लेकर आने में कर सकते जो के कश्वीरी हैं अचा आप देखिए एक साहब होते हैं है अग्मरुदी नो ऐसी के चोटे भाई है उन्होंने खड़े होके स्टेश है कि फंद्रा मिनट के लिए फुलिस अड़ा दो सारे हिंदू मार देंगे हिंदुस्तान में ठीक है वह आज भी इलेक्शन चाहिने इलेक्श होते हैं पर्लामेंट में जाते हैं बैठते हैं के मुसल्मान बड़ा डरा हुआ है ठीक है तो जो लोग ये कहें हैं पंदरमेक्ली तो इस इंडिया है इंडिया होते हैं है अब आइध अब हुम कह रहे हैं की फारुक अब्दॉल्ला को जो कहना था इसका मतलब यह नहीं है कि आप उसके पर उठाकर करके आप मौसन डावड और अली वजीर के उपर साल बर कर दो साल पहले खार कमर मैसेकर जो हुआ था उसमें उन्हों ने जो है कि फॉजी मारती है और इन्हों ने जो आवाम मरी थी जो के सपोर्टर्स बढ़े थे यह खुद इन्हों ने मारे है मौसन डावड और अली वजीर ने आज उनको कोड से रिलीफ मिल गया और कोड ने कहा अग्बरुदीन वो ऐसी को यह कहने के लिए कि हम सारे हिंडू मार देंगे किसी ने गोली तो नहीं मार दी आप किया तो एक बंदा अगर किसी क्रिस्चन वोमन को जो का ब्लास्फेमी फॉल्स ब्लास्फेमी केस की जो केस लड़ रही हो उसके पर अलजाम हो उसका मुकदम लड़ने के लिए आप किया सिटिंग गवर्नर को गोली मार दी तो आप हम मैं यह कहता हूं कि आप हमें दर्स जो है टॉलरेंस का फ्रीडम ऑफ एक्स्प्रेशन का पाकिस्तान बिलकुल न दिया करें आप किया तो मूँ खुलने पर गोली मार देते हैं लेकिन वह वह जिस एंधारे ने मारा था सलमाल तासीर साब को अब इस तरह के बीड़ मालतासीर सलमाल तासीर साबका जो खुनी था ठीक है उसके ओपर फूल बरसाए गहे थे आप यहां किस ने वर साफ कि लॉयर्स ने क्या आप यहां के अपके जो लॉयर्स ने वह जुन ने लोग यह यह ने एक्स्ट्री मिजम नहीं एक्स्ट्री नहीं है स्कूल्स में प्राइवेट स्कूल्स की बात नहीं करें ड़ा रहा है जो हिंदु फोबिया जो आपके ऐस्कूल उखोडा है हें मतलब बागिस्टान अपर बाकिस्टान स्टेडीज का मतलब ही ःंदू है उसमें होता ही कुछ नहीं है कैसे बंडल कि उर्दु की सुनिये बैंस्टी उर्दु के आप्किया जो उनमें Pakistan स्टडी की नहीं फुञ अनदर कई ने किसी तरीके से अलग-अलग्र से cc तो आप क्या बात कर रही हैं मैं गवर्मेंट स्कूल की जाके नहीं सुना वह सकता है किसी चोटे राके में आहां पे कुछ होता हो लेकिन देके गवर्मेंट में स्कूल की बुक्स थी होती है तो अपप्णाब गवर्मेंट की आप जाकर ये किताब देख ना ले आप न क्या हुआ ने पीसा हिंदू पढ़ाया जाता है और पहली दूसरी जमात से ही शुरू हो जाता है और वो 12th standard तक चलता है क्योंकि मैंने कभी सुना नहीं इस ताना से कि किसी भी स्कूल में पढ़ाय जा रहा हुए तो मैं फिर भी चलता हुई आपके हाँ टेली विजन पे आज से 7-8 साल पहले डिबेट हुई थी ठीक है मैं कोशेश को हुए मैं उस डिबेट का अगर मुझे कोई लिंक मिले तो मैं आपको ढूंड करके भेशा हुए वो डिवेट आपके हाँ पे चली थी और लाइव टेलीविजन डिवेट थी और इस डिवेट में इसी पे ही वो डिवेट ही और आपके हां के साइगल सहाब थे साइगल या नएयर था आपके हैं सेनियर एजूकेशनलिस्ट थे उन्हों ने इस चीज को उठाया था कि भाई ये इतना हिंदूफोबिया हमारी गर्वर्मेंट स्कूल की किताबों में भरा गया है और उन्होंने एडमिट किया और उन्होंने कहा कि मैं ठग गया हूँ हुकूमत को बोल बोलगे कि आप इसको हटाए या वरना कि आप ऐसी ब्रीड तयार कर रहे हैं इस मुल्क में जो कि नफ्रती बुनियात में बढ़ेगी और ये फिर अकल को जाकर कि सबसारा डैमेज आक जब हिंदू नहीं होगा तो फिर वो शिया को मारेगा शिया नहीं होगा एहमदी को मारेगा एहमदी नहीं होगा तो देवधी बने बना दिया है उसे एक ने एक गददार चाहिए एक ने काफिर चाहिए तो वो काफिर उसको ढूंड लेगा किसी ने किसी में वो काफिर ढ तो उसके पास भी खुट को डिफेंट करने का राइट होना चाहिए ठीक है अगर वह चार्ज गलत लगे हैं तो उसको माफी मिलनी चाहिए विकाद अगर उसने कुछ किया ही नहीं तो उसको किस बात की सदा देंगे आप तर इतना कह देने पर उसको काफिर मान करें तो बुल यह पाकिस्तान में जिस पर हम लोग बोलते रहते हैं लेकिन कुछ सुनता नहीं कोई गलत बात हैं लेकिन अगेन कश्मीर की हम तोड़ी सी बात करते हैं कि आप दैसे वहां की जो में लीडर्शिप है बहुत सारी रूप अभी बलके वहां की प्रेजिट को आपने को एक सा बात मैं देख रहे थी ट्वीटर के पर नियूस चेक करें तो वह कैसे बताएंगे कि वह पाकिस्तान तो लड़ते रहें उनका जबके मैं बरसल यह समझे हूं कि ना भारत को बोलना चाहिए और ना पाकिस्तान को कश्मीरियों को खुट डिसाइड करना चाहिए कि वह चात साथ के दो लेकिन आ चाहते हैं पाकिस्तान की आप गवक्ताना के पाका क्यों के मघदारी का मुह मेरा हेar आपको नहीं पता होगा आटिकल 6 लग सकता आप लुकर क्योंकि पाकिस्टान का जो कॉंस्ट्यूशन है आपका वो यह कहता है कि खुद मुफ्तारी इन्डिपेंडेंट होने का कोई option कश्मीर के पास नहीं है आपका कॉंस्ट्यूशन होना चाहिए आप आपकी ख्वाइश ह हो सकती है बट आपका कॉंस्ट्यूशन यह कहता है कि नहीं है या तो वो पाकिस्तान के साथ इलहाख होगा या हिंदुस्तान के साथ इलहाख होगा बट जो भी प्लेविस साइट में जो बिज़ड़ा है था बट इंडिपेंडेंडन्स का कोई option आपके कॉंस्ट्यूशन म प्राइम मिनिस्टर जो है सो कॉल उसे खिलाफ गद्दारी का मुकद्मा दर्ज किया शाधरा पुलिस स्टेशन में लाहॉर में ठीक है अब बताएं कि आपके यहां जो आपका पपट प्राइम मिनिस्टर जो है पाकिस्तान उक्यूपाइट कश्मिर उसके खिलाफ आप ग फारुक अब्दॉल्ला बाहरे वह बाते कर रहे हैं कि हम चीन के साथ मिलके कश्मीर को आजाद करा लेंगे तो यह देखे चीजें वी मुस्ट वर्ण तू रीड बिट्वीन दे लाइन उनका जो बेटा है उमर अब्दॉल्ला वह तो अमेरिका में है वह आश कर रहा है वह तो बाहर बाहर निकल गया था तो कि टोक अफलाइट एंड वह रहते को इनके जानने वाले वह तो वह वहां पर आश कर रहे हैं बाव जी यहां पर बाते कर रहे हम की सथ लिए चाइला के साथ मिलके और मेहवव मुस्ती को भी छोड़ दिया है तो मेहवव मुस्ती भी है बाते करें उनको भी जाना हो अमेरिका लंडन जाना हो चली जाए देखें इन में से जाना किसी को नहीं है कहीं यह सारे रहेंगे यहीं पर इन सब को पता है कि जो इंडिपेंडेंस यहां मिल रही है जरा प्योके के वजीरादम ने कुछ बोला भी नहीं है और से ला पता फराद बूह चला जाता जास तो यह चीजे और लापता फराद आपके स्याइटी क मिल्ड़ एक हकीकत है शिंदी यह बलौचों सराइकीओ पश्तून और गिलिके ल्दिसतίν के लोगउं ऐसी कौन सी कौन है जिस कौन में लापता फराद नहीं है कि अरा आप कर हो और तेयुक्त भाईों की आपने जाननेवालों की तस्वीरें लेकर धरने दे रहे होते है governor house नहीने भाई रहे हिए हमाई इनको है कि हमामरे यह मेरा भाइ से हलर वरो अला मों हा का है रहते ही में गजाने ठाठी फार और यक्या उसमें भी ambulance आता हैं कि बहुत जादा इंडिया की इंवउल्मेंट को सिंधर में सराइकी बेल्ट में पस्छटून रीजल में बलोचिस्टान विल्गित में बल्टिस्टान में यह जहां-जहां पड़ाने में यह यह प्राइking रहे हैं, जा सिर्फ या अगर अगर रॉने कराए हैं तो आपकी हुकूमत तेरा सीथ हमारे लाखों बंदे गायब है फिर तो नंबर उने इसी रॉइब है जिसने बना पाकिस्तान के लाखों बंदे गायब कर दिये और वो उनको आयसाई पकड़ दी पारी है कहा लाइब किये रहे हैं वह पाकिस्तान में और इसको बहुत जाएब करने की और देखने की जरूरत है लेकिन एक चीज़ और है कि जो अगरे मैं दुबारा बात करूंगी अच्छेश्वेट साब की कि उन्हों ने अपनी वीडियो में ये भी कहा कि बहुत दफार जैसे औरी का वाकिया हुआ पठान क बहुत जब आखे टावत जब पर दूसरे बीडियो जो वी जो बहुत भारत में और पाकिस्तान का नाम लगाए गया तो उसमें उन्होंने ये भी का कि जब पाकिस्तान आये थे नवाइशरीप साथ की दावत पे और वो उस वाग वो को इलेक्शन होने वाले थे और वो इ जब एलेक्शंस होतें तो वह जीते या हारे पारिस्तान के नाम बिछा इस तरह कि नारा के नारा कि लेक्षन लगे थे कि दो पाकिस्तान के लेक्षन में लगेते ला और ये नारा मारा किसले था यह आपके हैंसम प्राइम मिनिस्टर इम्रान साब ने मारा था उनकी पार्टी उनकी जमात कंटेनरों पर खड़े होकर के पूरे एलेक्षिन के टाइम पर यही नारा मारते हैं जिन्दाल जिन्दाल वह जिन्दाल वना बना करें कि जिन्दाल को भूशन जादव को बहुत से लोग आर्जू बोलते हैं डिवेट्स में और मैं वब्वाती नहीं करहा हूं मैं कह रहा हूं कि जो मोदी का यार है गदार है जिन्दाल का यार है गदार है जिन्दाल के साथ मीटिंग हो रही थी और क्या कूफ्या मुलाकाते हो रही थी और पाकिस्तान में खिलाफ साजिशें चल रही थी और मोदी को हिंदुस्तान पाकिस्तान बिना वीजा के कैसे तो यह तो पहले पाकेसानियों को यह कहना बंद कर देना है कि उनके इलेक्शन में इंडिया लॉल इशू होता है इंडिया बहुत बड़ा इशू होता है इंडिया इसके नाम पर इलेक्शन जीता है। मैं मानता नहीं हूं इस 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 प्राइम मिनिस्टर दूसरी चीज अब कि भाई मोधी साहम ने खुद अटेक करा लिए कश्मीर में तब नहीं होते थे यह पिछले एक साल में कम हुए हैं जब से हमने आर्टिकल 370 अटाया इतना पीसफुल कश्मीर तो मैंने अब्जर्वर आस तक नहीं देखा था कश्मीर में इतना पीस होग है कि वह इतनी कम अटैक्स हुए हैं टरिजम इतना कम हुआ हो में चीज क्या है कि कश्मीर में अटैक्स हमेशा होते रहते हैं आर्टिकल 370 हटने से पहले तक वह हर साल पे हर साल दागी हर दूसरे महीने पहले कि पिछली आटैक्स के महीने ही था खो ह्रहा था तो इलेंस लेट पहले भी हुआ रहते ही क्या घ्रटिकल्यव यह सों के लकरी कर रहे हैं उसके और भी दिखाना है को यह क्या कर रहा हैं तो यह सारी चीज Mmg और इंडिया जैसी सोसाइटी में आप एक्सक्राइब करते हैं पाकिस्तान की तरह नहीं है कि एक आईएसाई है विच ओवर लुक्स और शैड़ों एवरी अधर एजनसी जो एफ़ाइए नेफ जुडिशरी सब कुछ अकेरे मैंनेज कर रही हैं इंडिया में इसा नहीं है इ एक एजनसी में माल लोग एकर किसी एक एजनसी ने ये करा भी दिया होता ठीक है तो कोई नो कोई दूसरी या तीसरी एजनसी को उसके वारे मालूँ चल जाता और वह इंफॉमेशन बाहर आ जाती है इंडिया में आप यह कर नहीं सकते हैं मतलब यह मैं आपको बता रहा जो की कोई हैंडिल नहीं कर सकता है इंडिया में सारी और सबसे वड़ी चीज़ जीए कि सारी एजनसी अलग अलग लोगों बहुत सारे लोगों को रिपोर्ट करती है जो एक जो एक्स्टर्नल एजनसी है आपकी और इंटेलिजन्स व्यूरों भी वह हो मिनिस्ट्री को रि पुलिस पर लेवल पर आजाएगी बाहर आजाएगी किसी ने किसी इंटेलिजन्स अजनसी के लेवल पर आजाएगी वह अब कंट्रोल नहीं कर सकते वह निकली जानी है ख़ब और जिस तोंह का मीडिया है इंडिया में वह न्यूस मतलब यह रिस कोई कोई भी अन्होंने बहुत दफाव जो है कोशिश की ऑनोने हो ने बहुत दफाव जी को फोन करने कोशिश की जो इन अउघ निया देखा है नैंकि यह जय बहुत और बहुत से चीज़ अपंड़ा जए टो बम लुट किए बना इस जी कभी बढ़ जाता तो आपके कुछ ragi बचादि यह लेकिन यह के अभी भी जो बात की है मौहिद यूसुफ ने उन्हों ने भी यह कहा है कि इंडिया और पाकिस्तान को बात करनी चाहिए तो आप क्या करतां आप सपोर्ट करते इस पहली बात पहली बात तो मौहिद यूसुफ साहब अपना माइन लिकलियर करें उन्होंने आपको मतलब स्थेट्मिंट मुझे नहीं सब्सक्राइए एक हाथ के आप यह पास यहunta कर देखें ने तरहीज है थो तीक है बलोचस्तान में ऐसे भेज रहा है अफगानिस्तान से यह देखे यह असला मचू का इलाज दिली के स्पताल में कराई यह उसका बिल है तीक है दूसरा आप कह रहें कि नीज आप हमाई साथ दोस्ती करें हमाई बैठें बात करें वह आगे बढ़ना चाहरें ना उन सा कि जाने कि बिए आप उसको भूल के दोस्तान से दोस्ती करना चाते हैं कि बतल Ten बड़न का मकां मेव बून का मकामीं बढ़ी है जैता हैं कि अनुस्ताइब ट्रौ मां बट औप Mir यह मार धिर हम सब हुल Roman का 어 लुच्श जो बनाया है इमरान खान सामने मैं चाहूंगा एक एक ऐसाब कमिशन इंडिया के खिलाफ बनाएं और इसाब करें इंडिया का जाए उनाइटेट नेशन्स में जाए अमरिका में यू के में साउथ अमेरिका पुरी दुनिया में भूमे और सबूतों को ऐसे फ्लैश करें कैम से इंडिया को इंडिया को ब्लैक लिस्ट करा है कि इस प्रीटर को यह आप टरेंट लेख्राइब चांट्रीज को तो आज मैं एक वीडियो फ्रेमियर कर रहा था प्र चैनल पे उसमें पाकिस्तानी आई-इस प्यारिके जमूराइतर के स्पैम करें थो उसमें लिख रहे लाइब दीडियो में की ब्लैक लिस्ट हैस्टाइग ब्लैक लिस्ट इंडिया अब इनको बेवकूफों को यह पढ़ता है कि लाइब यूट्यूब वीडियो में हैस्टाइग काम नहीं करते इस पीक है कर रहे हैं आपका मज़ा में में जो गौरा वारियों को भी ट्यारिस टिक्लियर करवाद है करा दे तरा दे बिल्कुल क्यूंकि ट्यूटर पेक्सा लोग लिखते हैं आप दोनों को कि आप लोग वो शोले के शोले फिल्म के जे और वीरू जैसे हैं तो अब आपकी बाते सुनके मुझे जाने तो आपकी जाने फिल्म के एमजड़ के रह रहे हैं जो जैने वीरू के सатती ही जो जो आपगे वीरू चोले पर आप कारक्टर्स की तरहे आपम जगौरर को में बताउनगी तो था द्यूंकिता किमीर बहुतल। वयवर्धिक आपने ज्यूइब काता। धाने झाल झाल